आइए दोस्तों, पुराने ज़माने और नए ज़माने में जो छोटा सा फ़र्क आ गया है ना, उसके बारे में छोटी सी चीज़ ही बताता हूँ, ज़्यादा नहीं। हमारे गाँव में कभी एक नेनुआ नाम का बंदा हुआ करता था, जो अपनी झोपड़ी की छत पर चढ़ जाता था, जो कि भूसे की बनी होती थी, और वहाँ पर लौकी लगा देता था या लौकी उतार लाता था तो बस दो महीने के खाने का इंतज़ाम हो जाता था। कभी बैसाख में दाल और चावल से बनी हुई सूखी कढ़ौरी सावन भादों की सब्ज़ी का खर्चा निकाल देती थी। जी हाँ, वो दिन थे जब सब्ज़ी पर खर्च का पता ही नहीं चलता था। याद है? देसी टमाटर और मूली जाड़े के सीज़न में ऐसी भर भर के आती थी, लेकिन खिचड़ी के आते आते <laughs> उनकी इज़्ज़त बिल्कुल बेकार, किसी जमाई की तरह हो जाती थी घर पे, क्योंकि तब ये जीडीपी का मैथमेटिक्स नहीं था ना। अब ये सब्ज़ियाँ हर तरफ़, चारों तरफ़, हर रसोई में मिल जाया करती थी भर भर के। लोहे की कढ़ाई में किसी के घर रसेदार सब्ज़ी पके तो गाँव के कोने में रहने वाले बाबा तक उसकी सुगंध पहुँच जाती थी। धुआँ बस एक घर से निकला हो तो आग लेने के लिए चारों तरफ़ से लोग दौड़ पड़ते थे। शाम को रेडियो पर चौपाल और आकाशवाणी के सुलझे हुए समाचारों से बस दिन विदाई ले लेता था। रातें बड़ी बड़ी होती थी। कोई ना कोई पुराना कोई गाना छेड़ देता था, जैसे मान लो कोई सिनेमा चल रहा हो, कोई मूवी चल रही हो। किसान लोगों में कर्ज का कोई फ़ैशन नहीं था। फिर बच्चे बड़े होने लगे, बच्चियाँ भी बड़ी होने लगी। बच्चे सरकारी नौकरी पाते ही अंग्रेज़ी परफ्यूम लगाने लगे। बच्चियों के पापा सरकारी दामाद में भगवान का रूप देखने लगे। किसान क्रेडिट कार्ड डिमांड और ईगो का प्रसाद बन गया। इसी बीच मूछें जो हुआ करती थी किसी की, तो समझ जाइए कि नौकरी नहीं मिली उस इंसान को, क्योंकि मूछ हटते ही लोगों को पता चल जाता था कि ये बंदा इंजीनियर हो गया है और नौकरी लग गई है। अब दीवाने किसान अपनी बेटियों के लिए खेत बेच देते थे। बेटियाँ गाँव से रुखसत हुईं। पापा के कान में पड़ने वाला रेडियो जो हुआ करता था, वो उनके पतिदेव के टाटा स्काई और एलईडी टीवी के सामने तो फीका पड़ चुका था ना। अब आँगन में छत के ऊपर लौकी की लताएँ चढ़ाने वाली बिटिया अपने पति के ढाई बीएचके के बालकनी के गमले में क्रोटन लगा रही थी और बस सब्ज़ियाँ महँगी हो गई।
बहुत पुरानी यादें ताज़ा हो गई। सच में उस समय सब्ज़ी पर कुछ भी खर्च नहीं होता था। जिसके पास नहीं होता था, उसका भी काम चल जाता था क्योंकि पड़ोसन बहुत सारी सब्ज़ियाँ दे ही जाती थी। दही मट्ठे की भरमार थी, सबका काम चलता था। मटर, गन्ना, गुड़ सबके लिए इफरात में रहता था। सबसे बड़ी बात तो यह थी कि आपसी मन मुटाव होते हुए भी बहुत प्रेम था आपस में। आज की छोटी मेंटालिटी, छोटी मानसिकता दूर दूर तक नहीं दिखाई देती थी दोस्तों। क्या बात है। बड़ी बड़ी एजुकेशन हुई, ऊँची शिक्षाएँ हुई और हमें पता नहीं कहाँ से कहाँ तक ले आई। आज हर आदमी एक दूसरे को देखकर उस पर शक करता है। सोचने वाली बात है दोस्तों, क्या सचमुच हम विकसित हो गए, डेवलप हो गए, या ये सिर्फ़ एक झूठ है, छलावा है? Sochne Ki Baat है, सोचिएगा।